Hello students, welcome back to this channel. कई सारे स्टूडेंट के डाउट थे कि पीजी हिंदी के लिए किस तरह से पढ़ाया जाएगा, क्या फ़ीस है, फ़ीस अगर ज़्यादा है तो उसको कम करने के लिए कई स्टूडेंट डिमांड कर रहे थे, फॉर्म कब आएंगे, कब एग्ज़ाम होंगे और किस तरह के पैटर्न से हम पढ़ाएंगे ताकि आप एग्ज़ाम क्लियर कर लें। और सबसे ज़रूरी सवाल कि क्यों हम ये कोर्स ज्वाइन करें। कई सारे क्वेश्चन थे ऐसे स्टूडेंट्स के, तो हमने सोचा क्यों ना एक वीडियो बनाया जाए जिसमें इस सारे डाउट को क्लियर किया जाए। ये वीडियो स्पेसिफिकली हिंदी साहित्य के स्टूडेंट्स के लिए है, तो मैं सिर्फ उन्हीं की बात करूंगी अभी। पहले हम देखते हैं जो पीजी के एग्ज़ाम होते हैं, अब तो सारी यूनिवर्सिटीज़ सीयूईटी के अंडर आ गई हैं, तो इस ये सारी यूनिवर्सिटीज़ का एक ही एग्ज़ाम होगा सीयूईटी के ज़रिए। तो ये जो एग्ज़ाम है वो होंगे जुलाई से लेकर जून से लेकर अगस्त के बीच में, वो जून से अगस्त के बीच में कभी भी हो जाएंगे एज़ पर प्रीवियस डाटा। और जो फॉर्म है वो फरवरी के आसपास आ जाएंगे फिल करने के लिए। तो इसकी तैयारी जो है वो आपको अभी से इसलिए कर देनी चाहिए क्योंकि इसमें कंपटीशन हाई है। अगर आप दिल्ली की टॉप यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, जैसे जेएनयू हो गया, डीयू हो गया, या फिर आप दिल्ली के बाहर बीएचयू या फिर दिल्ली में ही जामिया में एडमिशन लेने जाते हैं, तो ऐसी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसके लिए कट ऑफ बहुत हाई जाती है। लोग बहुत टाइम से तैयारी कर रहे होते हैं इसकी। अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपका एग्ज़ाम जून से अगस्त के बीच होगा तो आप मई में या अप्रैल में बैठ जाएंगे तैयारी करने के लिए और क्लियर हो जाएगा, तो इसकी संभावना कम रहती है क्योंकि कंपटीशन हाई है। क्वेश्चंस बहुत डीपली पूछे जाते हैं और इस तरह के सवाल आते हैं जिनके बारे में आपने सोचा नहीं होता है। तो उन सबको कवर करने के लिए आपको किसी कोर्स में एनरोल होना ही चाहिए। इस कोर्स में आपको एनरोल इसलिए होना चाहिए क्योंकि यहाँ पे आपको एक बैच मिलेगा, एक बैच में आपको ज्वाइन करने का, का मौका मिलेगा। अगर आप घर पे खुद से तैयारी कर रहे हैं, आपको लगा कि चलो फीस क्यों भरे, हम घर पे खुद ही तैयारी कर लेते हैं, मॉक टेस्ट कर लेंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर लेंगे और हो जाएगी तैयारी। तो इसमें क्या होता है कि आपको अपने कॉम्पिटिटर का माइंडसेट नहीं पता चल रहा है कि वो किस तरह से सोच रहा है, उसके कितने मार्क्स आने की संभावना है। मॉक टेस्ट जब आप देंगे उन सबके साथ मिल के, जब आप किसी कोर्स में एनरोल होते हैं और मॉक टेस्ट देते हैं उनके साथ, तो आपको पता चलता है कौन आपसे आगे है, कौन आपसे पीछे है, कितना आपको और आगे बढ़ने की ज़रूरत है, कितनी और तैयारी की ज़रूरत है, तब आपको ये पता चलता है। सेल्फ स्टडी में आपको ये कभी पता नहीं चलेगा। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप किसी ना किसी कोर्स में एनरोल हो। इस कोर्स में एनरोल होने की सबसे अच्छी वजह ये होगी कि कई सारे स्टूडेंट्स के क्वेरी थी कि मैम फ़ीस बहुत ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा फ़ीस नहीं दे पाएंगे, नहीं अफोर्ड कर सकते हैं, कुछ ऐसे डाउट्स थे। तो उनके लिए हमने स्पेशल ऑफर लॉन्च किया है। ये जो हमने पीजी का कोर्स लॉन्च किया, चाहे वो हिंदी सब्जेक्ट हो, चाहे फिजिक्स, चाहे साइंस का कोई सब्जेक्ट आ जाए, ह्यूमैनिटीज़ का कोई सब्जेक्ट हो, सबके लिए हमने एक फ़ीस रखी थी इसकी 4500, और हमने सोचा कि इसी फ़ीस के अकॉर्डिंग हम चलेंगे और सारे कोर्सेज का एक ही फ़ीस रखेंगे ताकि डाउट ना हो, कंफ्यूजन ना हो। और इसीलिए जो नीचे डिस्क्रिप्शन में फॉर्म दिया है उसमें भी पीजी के सामने 4500 दिया हुआ है। लेकिन स्पेशली हिंदी के लिए मैं ये बात कर रही हूँ अभी।
बाकी कोर्सेज का आपको बाद में इंफॉर्मेशन मिलेगा। हिंदी के लिए अगर मैं बताऊं आपको तो स्टार्टिंग के थर्टी स्टूडेंट्स के लिए इस फीस को कम किया जा रहा है। स्टार्टिंग के थर्टी स्टूडेंट्स को ये फ़ीस पड़ेगा थर्टी फाइव हंड्रेड में। इससे अच्छा ऑफ़र नहीं निकाला जा सकता था। हमने सीधा हज़ार रुपये कम कर दिया है। आप अगर शुरू के तीस स्टूडेंट्स में आप शामिल हो जाते हैं तो आपको हज़ार रुपये कम देना पड़ेगा और थर्टी फर्स्ट स्टूडेंट्स के बाद, थर्टी फर्स्ट स्टूडेंट से लेके आगे जितने भी स्टूडेंट होंगे उन सबको फोर्टी फाइव हंड्रेड देना पड़ेगा, फिर हम कम नहीं कर पाएंगे। तो जितना जल्दी हो सके आप फॉर्म भरिए। फॉर्म का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप चाहे तो अभी ही भर दीजिए। इसके लिए आपसे कांटेक्ट किया जाएगा। अब मैं आपको बैच के बारे में पहले बता देती हूँ। देखिए, अभी जो यूजी के लेवल पे बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं उनका अभी सिक्स सेमेस्टर शुरू होगा और उनके सिक्स सेमेस्टर का एग्ज़ाम खत्म होगा मई में। तो कई स्टूडेंट्स ये सोचते हैं कि हम देर से कोर्स ज्वाइन करेंगे क्योंकि अभी तो हमें सिक्स सेमेस्टर की पढ़ाई करनी है, फिर उसका एग्ज़ाम देना है। तो कई स्टूडेंट ऐसा ऐसा समझते हैं। तो पीजी के लिए हम दो, कम से कम दो और maximum to maximum four batches ज़रूर निकालेंगे। इसमें क्या रहेगा कि ये डिपेंड करता है कि कितने स्टूडेंट्स आ रहे हैं। अगर दस पंद्रह, जैसे हमने दो तारीख को जो कोर्स लॉन्च किया है, जो दो ता दो जनवरी से शुरू होने वाला है, अगर उसके बाद भी क्वेरीज आती है, उसके बाद भी रजिस्ट्रेशन होता है, तो अगर दस पंद्रह बीस बच्चों का ग्रुप भी शामिल हो जाएगा, इकट्ठा हो जाएगा, तो हम दूसरा बैच लॉन्च करेंगे। लेकिन ये डिपेंड करता है कि स्टूडेंट इकट्ठा हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। तो जो पहला बैच है ये सबसे अच्छा मौका है क्योंकि इसी में हमने ये ऑफ़र दिया है। हो सकता है सेकेंड बैच में हम ये ऑफ़र ना दे सकें। तो अगर आप पहले बैच में शामिल हो जाते हैं तो ये आपके लिए सुनहरा मौका रहेगा और आप कम से कम फीस में अच्छी से अच्छी तैयारी कर पाएंगे। जो पहला बैच है वो दो जनवरी से शुरू होगा और इसके लिए जो रजिस्ट्रेशन है वो आप एक जनवरी की रात बारह बजे तक भी कर सकते हैं। आप रजिस्ट्रेशन के लिंक पे क्लिक कीजिए, वहाँ पे जाकर रजिस्ट्रेशन कीजिए, फ़ीस वहीं पे आप सबमिट कर सकते हैं। वहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा आपको, वहाँ पे फ़ीस सबमिट कीजिए, उसकी फ़ोटो कॉपी स्क्रीनशॉट अटैच कीजिए और सबमिट कर दीजिए। अगर आप वहाँ पे गलती से फ़ीस नहीं सबमिट कर पाए हैं तो ऊपर जो कॉन्टैक्ट डिटेल दिया उस पर कॉल कर लीजिए, कॉल करके ये बात बताइए, आपकी क्वेरी तो आ ही चुकी होगी, फिर आप कॉल के ज़रिए या फिर हम आपको पर्सनली वो लिंक फॉरवर्ड कर देंगे, बैंक स्टेटमेंट का लिंक फॉरवर्ड करेंगे, आप उसके ज़रिए फ़ीस पे कर सकते हैं। हमारे स्क्रीनशॉट फिर व्हाट्सएप पे कर दीजिएगा ताकि आप रजिस्टर्ड हो जाएँ। आपको जो इसके लिए जिस बैच में आप शामिल होंगे इसके लिए जो आपको कांटेक्ट किया जाएगा वो किया जाएगा एक तारीख को। एक तारीख को इसका ग्रुप बनाया जाएगा और उस ग्रुप में जितने भी स्टूडेंट्स रजिस्टर्ड होंगे उन सबको ऐड किया जाएगा। फिर जूम मीटिंग के ज़रिए क्लासेस होंगी, प्राइवेट क्लासेस होंगी। इसमें आपको कैसे क्या पढ़ाया जाएगा, सबसे पहले तो हम टॉपिक कवर करेंगे, जितना भी यूजी लेवल का होगा, जितना भी लिटरेचर से क्वेश्चंस बन सकते हैं, जिस जिस फील्ड से बन सकते हैं क्वेश्चन लिटरेचर के लिए, Hindi Literature के लिए, उन सबको कवर किया जाएगा। अब मान लीजिए मैंने कहानी का सेक्शन लिया, मैंने कहानी पढ़ा दिया आपको। कहानी का सेक्शन खत्म होने के बाद आपके दो टेस्ट लिए जाएंगे। उन दो टेस्टों के रिजल्ट के आधार पर फिर हम अगले टॉपिक पे बढ़ेंगे। मान लीजिए टेस्ट टेस्ट का रिजल्ट आपका ख़राब आया, आप अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाए, ज़्यादा स्टूडेंट ऐसे निकले जिनके मार्क्स कम आए उस टेस्ट टेस्ट में, तो हम क्या करेंगे, फिर हम उस टॉपिक को दोबारा से देखेंगे, क्या गलती रह गई, क्या कमियां रह गई, स्टूडेंट के जो डाउट हैं वो सब क्लियर करेंगे। जूम मीटिंग के ज़रिए हम इसीलिए क्लास रख रहे हैं ताकि अगर स्टूडेंट्स के कोई डाउट है, क्योंकि आपने पैसे दिए हैं तो आपको डाउट पूछने का अधिकार है, आप अपने सवाल पूछेंगे, हम उनको सॉल्व करेंगे। जब तक आपके सवाल क्लियर नहीं होते, जब तक एक टॉपिक पे आप महारत ही नहीं हो जाते, तब तक हम अगले टॉपिक की तरफ कैसे जा सकते हैं। तो ये सब तैयारी होगी, इस तरह से तैयारी होगी। इसके बाद सारे टॉपिक्स कवर करने के बाद तो जो दो टेस्ट होंगे सो होंगे ही। इसके बाद जब पूरा सिलेबस हो जाएगा फिर हर दूसरे या तीसरे दिन आपका मॉक टेस्ट होगा, और ये मॉक टेस्ट तब तक चलेगा जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं आ जाता। मान लीजिए सत्तर घंटे क्लास होंगे सारे के सारे, सेवेंटी आवर्स का क्लास होगा सपोज, तो सेवेंटी आवर्स के बाद जो जितना भी टाइम बचेगा आपका एग्ज़ाम आने, मान लीजिए एक महीना बच गया, डेढ़ महीना बच गया, तो उस डेढ़ महीने तक आपका हर दूसरे दिन या हर तीसरे दिन मॉक टेस्ट होगा ताकि आपकी तैयारी बिल्कुल अच्छी हो जाए। और आप देखेंगे कि आपको लगेगा कि हाँ हमारी तैयारी इतनी अच्छी है कि कहीं से भी कोई सवाल आ जाएगा हम उसे सॉल्व कर लेंगे और आप टॉप में आ सकते हैं, आप टॉप यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले पाएंगे तब। तो ये सारा इसका परफॉर्मा रहेगा, इस तरीके से आपकी तैयारी कराई जाएगी। फ़ीस हमने आप सभी के लिए कम रख कम कर दिया है ताकि अगर जिन बच जो बच्चे नहीं ले पाए थे एडमिशन, जिन बच्चों ने क्वेरी की थी कि मैम फ़ीस ज़्यादा है, हम नहीं ले पा रहे एडमिशन, इतने ज़्यादा फ़ीस हमारे पास है नहीं, तो हमने उनके लिए ऑफ़र लॉन्च किया है। जितना जल्दी हो सके रजिस्टर कीजिए, जुड़िए हमारे साथ, और उसके बाद हम क्लासेस शुरू करेंगे दो तारीख से। दो तारीख के बाद अगला बैच कब लॉन्च होगा ये बता दिया जाएगा आपको यूट्यूब के ज़रिए। इसके अलावा एक और इन्फॉर्मेशन है, अब से यूट्यूब पे जो भी वीडियोस पोस्ट होंगी, तो जिस चैनल पे आप ये वीडियो भी देख रहे हैं EXAMVAT के मेन चैनल पे, उस पर इंफॉर्मेशनल या नोटिफिकेशन से रिलेटेड या कोई इंटरव्यू से रिलेटेड वीडियोस पोस्ट होंगे। लेकिन एक दूसरा चैनल हमने बनाया है जो है CUET PG का, CUET PG-ExamVat, इस तरह का चैनल होगा। उसमें क्या रहेगा कि उसमें आ, उसमें आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो उसमें आपको टॉपिक से रिलेटेड चीज़ें मिलेंगी, मटेरियल मिलेगा आपसे। क्योंकि एक ही चैनल पे क्या हो रहा था कि बहुत सारा मटेरियल हो गया था तो स्टूडेंट्स को नीचे नीचे जाना पड़ रहा था बार बार अपने टॉपिक को सर्च करने के लिए। इसमें क्या रहेगा, CUET PG का हमने अलग चैनल बना दिया है, यूजी का अलग बना दिया है, NET JRF का अलग है और NCERT का अलग बना दिया है। तो आप इन सबको ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। इससे पहले एक वीडियो लॉन्च हुई है जिसमें आप इसकी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। ये सारे चैनल आप ज्वाइन कीजिए और उस पर चैनल पे जाके आप बाकी वीडियोस देख सकते हैं कोर्स से रिलेटेड। अगर जैसे मैंने कहानी या कोई सेक्शन उठा के या साहित्य का कोई सेक्शन उठा के मैंने उसका सवाल कुछ डाउट्स क्लियर किए हैं लोगों के या फिर कुछ समझाया है, तो वो सारा उस चैनल पे मिलेगा आपको। डेमो क्लासेस अगर देखना है तो वो सब भी आपको उसी पे मिलेगा। तो आप उस पर जाइए, उससे भी ज्वाइन कीजिए, इस पर भी बने रहें और जल्दी से जल्दी रजिस्ट्रेशन करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।